Hello everyone, a very warm welcome to all of you. आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो हम लोग sp bakshi के बुक से idioms और phrases कर रहे थे। तो आज का जो हमारा वीडियो है ये थर्ड वीडियो होने वाला है, जिसमें हम लोग sp bakshi के बुक से वैसे idioms and phrases cover करेंगे जो कि सी से स्टार्ट होगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर, अ, क्या है कि ये बी यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ बी नहीं, यहाँ पर सी होना चाहिए। तो आज के वीडियो में हम लोग सी वाले idioms and phrases को कवर करेंगे। तो क्या है कि हम लोग idioms and phrases alphabetical order में कंप्लीट कर रहे हैं। पहले हमने ए से सारे idioms and phrases किया, लास्ट वीडियो हमारा बी से था, और आज के वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट idioms and phrases हैं जो कि सी से स्टार्ट होते हैं, इन सारे idioms and phrases का मीनिंग मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए ध्यान रखना है। तो इस लिस्ट में जो हमारा पहला इडियम है नंबर वन पे, यह है carry matters with high hand. तो ध्यान देना, जो सेंटेंस या जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स या फ्रेज आपको बोल्ड पार्ट में दिखाई दे रहा है, यही हमारा इडियम है। इसके बगल में ब्रैकेट में इसका मीनिंग दिया हुआ है और ठीक उसके बगल में एक एग्जाम्पल सेंटेंस है। तो carry matters with a high hand, इसका मतलब क्या होता है, एक बार मैं फिर से बता दूं। idioms and phrases वैसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स को हम कहते हैं जिसका शब्दों से अर्थ नहीं निकलता है, जिसका कोई लिटरल मीनिंग नहीं होता है। वर्ड्स कुछ और लिखे होते हैं और मीनिंग कुछ और होता है। और idioms and phrases की यही खासियत होती है। और जब भी हम idioms and phrases अपने राइटिंग में या फिर अपने स्पीकिंग में यूज करते हैं तो हमारी लैंग्वेज बहुत ही डेकोरेटिव हो जाती है, हमारी लैंग्वेज में चार चांद लग जाता है। लेकिन अगर मैं कंपटीशन के, के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ, अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो vocabulary में idioms and phrases के क्वेश्चंस भी बहुत कॉमन होते हैं। और sp bakshi के बुक से vocabulary पढ़ना अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि यहाँ पर आपको इस बुक में जो vocabulary है बहुत ही सेलेक्टेड और कैटेगरी वाइज और बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, वर्ड मीनिंग आपको मिल जाएंगे इस बुक से। तो इसलिए मैं इस बुक से करा रहा हूँ ये idioms and phrases। तो पहला हमारा है carry matters with a high hand. इसका मतलब होता है to deal with a person strictly. To deal with a person strictly मतलब किसी व्यक्ति के साथ सख्ती से पेश आना या सख्ती से निपटना। क्या होता है ना कि कभी-कभी किसी इंसान को अगर आप बहुत कैजुअल अप्रोच रख करके अगर आप उसको समझाते हो तो नहीं समझता है। तो कभी-कभी ऐसा सिचुएशन आता है कि किसी इंसान के साथ आपको बहुत सख्ती से पेश आना पड़ता है। You have to deal with him और हर स्ट्रिक्टली। तो इसका मतलब होता है किसी के साथ सख्ती से पेश आना, ठीक है, उसके साथ सख्ती से निपटना। एग्जाम्पल देखो क्या है, the owner of the industry carried matters. देखो यहां पर इडियम का यूज किया गया है, carried matters with a high hand and expelled two workers who were caught doing mischief in the office. अब कुछ कुछ ऐसे वर्कर होते हैं जो ऑफिस में काम नहीं करते, केवल शरारत करते हैं। तो दो वर्कर्स के साथ जो ऑनर था कंपनी का ना, उसके साथ सख्ती से पेश आए और दो वर्कर्स को एक्सपेल कर दिए, काम से उसको हटा दिए, ऑफिस से हटा दिए। इसका ये मीनिंग हो गया। चलिए नेक्स्ट जो हमारा इडियम है ये है clips, clip one's wing. Clip का मतलब काट देना होता है या कुतर देना होता है, और विंग्स का मतलब पंख हो गया। नहीं बोलते हैं कि उसके तो पंख काट दिए गए, मतलब वो उड़ नहीं सकता। पंख काट देने का मतलब उड़ नहीं सकता है, यानी टू वीकेन द पावर, यानी किसी के क्षमता को, किसी के पावर को घटा देना। ठीक है, सिंपल सी बात है, अगर आपके पंख लगे हुए हैं तो आप बहुत ही आसानी से उड़ सकते हैं, लेकिन अगर आपके पंख को क्लिप कर दिया जाए, काट दिया जाए, तो आप उड़ नहीं पाएंगे। एक तरह से आपकी जो क्षमता है, जो आपकी शक्ति है, वो कम हो जाएगी। आपका मेन शक्ति क्या है? उड़ने की, लेकिन आपकी क्लिप कर दिया जाए आपके पंख को तो क्या आप उड़ पाएंगे? नहीं उड़ पाएंगे। यानी आपकी पावर को वीकेन कर दिया जाएगा, आपके शक्ति को कम कर दिया जाएगा, कमजोर कर दिया जाएगा। तो इसका एग्जाम्पल सेंटेंस क्या है? My elder sister is very ambitious. मेरी जो बड़ी बहन है ना, बहुत ही एम्बिशियस है। एम्बिशियस का मतलब महत्वाकांक्षी, मतलब जो लाइफ में कुछ अचीव करने का या कुछ करने का इच्छा रखता हो। But my mother will surely clip her wings. लेकिन मेरी माँ जो है ना, वो डेफिनेटली क्या करेगी, मेरी बहन के पंख को काट देगी, मतलब उसके इस पावर को कमजोर कर देगी, मतलब उसको ज़्यादा उड़ने नहीं दिया जाएगा। ये मतलब हुआ। चलिए, तो ये सारे इडियम सी से स्टार्ट हो रहे हैं। नेक्स्ट है come home to. Come home to का मतलब क्या होता है? कम होम टू का मतलब होता है किसी चीज को समझ जाना या किसी बात का पता चलना। बोलते हैं ना, मुझे पता चला, मुझे पता चला। तो अगर आपको किसी बात का पता चलता है या फिर आप उसको समझ जाते हैं तो उसके लिए हम इडियम यूज करते हैं कम होम टू। इसके लिए हम इडियम यूज करते हैं कम होम टू। तो इसका देखो सेंटेंस एग्जांपल क्या, Seema wanted to be a teacher in the college but soon it came home to her. देखो यहां पर इडियम का यूज किया गया, but soon it came to her that she was not fit for the job as she was only graduate. तो सीमा जो है ना, वो टीचर के लिए, वो टीचर बनना चाहती थी कॉलेज में, कॉलेज का टीचर बनना चाहती थी, लेकिन सून, लेकिन तुरंत ही उसे पता चल गया, मतलब soon it came home to her, मतलब उसे तुरंत ही बात का एहसास हो गया, पता चल गया कि वो उसके लिए एलिजिबल नहीं हो सकती है क्योंकि वो केवल ग्रेजुएट है, केवल वो ग्रेजुएट है। नेक्स्ट देखो क्या है, नेक्स्ट है कम, फोर नंबर पे come to a stand still. Come to a stand still का मतलब होता है किसी चीज का अचानक से रुक जाना और कंप्लीटली रुक जाना। अगर कोई चीज चल रही है, चाहे आपकी एक तरक्की हो, आपका काम हो, आपका बिजनेस हो, कोई भी चीज हो जो बहुत अच्छा और स्मूथली चल रहा है, लेकिन अगर वो अचानक से वो रुक जाता है और पूरी तरह से रुक जाता है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, come to a stand still. तो come to a stand still का मतलब होता है come to a sudden stop, अचानक से कोई चीज रुक जाना और कंप्लीटली रुक जाना, कंप्लीटली बंद हो जाना।
When we were going to Mussoorie yesterday, our car came to a standstill right in the middle of the journey. तो जब हम लोग मसूरी जा रहे थे, हम लोग का यात्रा था मसूरी के लिए, तो क्या हुआ कि मतलब यात्रा के बीच, बीच रास्ते में ही क्या हुआ कि कार जो है ना वो स्टैंड स्टिल हो गया, मतलब बिल्कुल ही बंद हो गया, काम करना बंद कर दिया, अचानक से बंद हो गया। इसका ये मतलब हुआ his growing business came to a standstill, उसके जो बढ़ रहे जो बिजनेस थे ना वो अचानक से क्या हो गए, वो रुक गए, बंद हो गए। बात समझ में आ रही? नेक्स्ट देखो क्या, नेक्स्ट है come off with flying colours. Come off with flying colours का मतलब होता है टू कम आउट सक्सेसफुली, मतलब बिल्कुल किसी चीज को, किसी चीज में आसानी से सफलता पा लेना, किसी चीज में सक्सेसफुल हो जाना, बहुत आसानी से सफलता पा लेना, उसी को हम बोलते हैं come off with flying colours बोलते हैं। The final football match was very crucial but finally we won and came off with the flying colours. तो फाइनल फुटबॉल मैच था ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट था, बहुत ही क्रूशियल था, लेकिन अंततः क्या हुआ कि हम लोग फ्लाइंग कलर से उसको जीत गए, मतलब कि बहुत आसानी से उसे जीत गए, इसका ये मतलब हुआ। He passed the exam with flying colours. जब भी फ्लाइंग कलर्स बोलते थे इसका मतलब होता है सक्सेसफुली एंड इजिली, इसका ये मतलब होता है। नेक्स्ट है cross one's mind. Cross one's mind का मतलब होता है किसी बात का ख्याल आना। जब बोलते क्रॉस वंस माइंड तो इसका मतलब होता है किसी बात का या किसी चीज का ख्याल आना। जैसे मुझे इस बात का ख्याल आया कि, तो जो बोलते हैं ना कि उसे मेरे मन में एक ख्याल आया, मेरे मन में एक बात आया, ठीक है, तो इसके लिए हम यूज करते हैं cross one's mind. To occur to oneself, यानी किसी के मन में कोई बात आना, कोई तरकीब सूझना। In the examination hall it crossed my mind, examination hall में ये ख्याल आया मुझे, क्या ख्याल आया? That I had left my pen outside the, outside on the table. जब एग्जामिनेशन हॉल में मैं अंदर घुस गया तब मुझे अंदर जाकर के ये बात का ख्याल आया कि मैं जो अपना पेन है ना वो बाहर टेबल पे ही छोड़ दिया था, मैंने अपने टे-, पेन को बाहर टेबल पे ही छोड़ दिया था। तो क्रॉस वंस माइंड का मतलब होता है किसी बात का ख्याल आना होता है। देखो नेक्स्ट क्या है, क्राई फॉर द मून, बहुत ही इंपॉर्टेंट इडियम है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। क्राई फॉर द मून, भाई क्राई का मतलब रोना होता है, किसके लिए रोना? मून के लिए। बहुत सारे ऐसे होते हैं ना नखड़े वाले बच्चे या नखड़े वाले अपने वो वाली भी होती है, वो बोलती है कि मुझे चाँद लेकर के, मतलब चाँद मेरे लिए ले आओ। तो क्या ये पॉसिबल है कि वो चाँद आपसे मांगे तो आप चाँद ला करके आप दे देंगे? क्या पॉसिबल है आपके लिए? नहीं ना। लेकिन फिर भी गाने में बजते हैं, ठीक है, मैं तेरे लिए चाँद लाऊँगा, लेकिन सही में जब डिमांड करते ना कि नहीं मेरे लिए चाँद तुम लेकर आ, तो क्या आप लेकर आओगे? नहीं लेकर आओगे। तो केवल चाँद के लिए वो रोते रहेगी और तुम कभी नहीं ला पाओगे। मतलब to wish for something impossible, यानी ऐसे चीज़ों की इच्छा रखना जो कि इम्पॉसिबल है, जो मिल पाना, जिसे कर पाना या जो चीज़ का हो पाना क्या है, मुश्किल है, बहुत ही इम्पॉसिबल है। तो आप अगर चाँद के लिए रोइएगा कि चाँद मेरे पास आ जाए तो वो तो मिल नहीं सकता, क्या वो इम्पॉसिबल है। तो ऐसी इच्छा ना रखे और ना ही कुछ लोग ऐसे किसी को क्या करे, मतलब गुमराह करे, किसी को लालच दे कि मैं तेरे लिए चाँद तोड़ करके लाऊँगा, चाँद नहीं ले पर लेकर के आप आ पाओगे। ये क्यों? क्योंकि ये इम्पॉसिबल है। तो जब भी बोलते हैं क्राई फॉर द मून, इसका मतलब होता है to wish for something that is impossible, ऐसे चीजों की इच्छा रखना जो कि इम्पॉसिबल है। बात समझ में आ रही है? चलिए देखो एग्जाम्पल सेंटेंस क्या है, the hope of winning the lottery amounting to lakhs of rupees is simply crying for the moon. तो लॉटरी जो है ना, लाख रुपए का लॉटरी जीतना, ये अपने आप में क्या है, क्राइंग फॉर द मून है। हाँ, किसी, किसी लोग के लिए पॉसिबल हो जाता है लॉटरी जीत जाना, लेकिन मैं पिछले तीन चार साल से ड्रीम इलेवन पे लगा रहा हूँ, टीम बना रहा हूँ, लेकिन मेरे लिए तो ये क्राई फॉर द मून है। मतलब जब भी मैं लगाता हूँ तो मैं जितने की गेम में एंट्री लेता हूँ ना, बस उतने ही मेरे रुपीस, उतने ही अमाउंट मुझे क्या होता है, रिटर्न होते हैं। मतलब है मैं नो प्रॉफिट नो लॉस में रहता हूँ, लेकिन मैंने कभी अभी तक वो लाख, दो लाख या करोड़ रुपया नहीं जीता, ठीक है। तो इसलिए ड्रीम इलेवन पे लॉटरी जीतना मेरे लिए क्राई फॉर द मून है, मतलब मेरे लिए क्या है, इम्पॉसिबल है, मेरे लिए इम्पॉसिबल है। नेक्स्ट एक, नेक्स्ट एक करी, चलिए, हाँ करी नहीं, यहाँ पर कैरी होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर कैरी होना चाहिए, यहाँ कैरी होना चाहिए, हाँ। Carry favour with, carry favour with का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है विन फेवर ऑफ समबडी, यानी किसी के फेवर जीत लेना, यानी किसी से कोई सपोर्ट मांगना, और अगर आपको वास्तव में वो सपोर्ट करता है या फिर उसके सपोर्ट लेने में, उसके फेवर लेने में आप सफल रहते हैं, तो उसके लिए इडियम क्या है, carry favour with, to win favour of somebody, किसी के फेवर को जीत लेना। Neena gave a lot of costly presents to her to her science teacher. Neena जो है अपने साइंस टीचर को बहुत सारे कॉस्टली प्रेजेंट्स दिए। क्यों दिए भाई? To carry favour with him, यानी उनका फेवर लेने के लिए, उनका फेवर लेने के लिए मतलब हो सकता है भाई एग्जाम में अच्छे से आप अच्छे से मुझे पढ़ा दीजिए या मेरे एग्जाम में हमको पास कर दीजिए। तो होता ना कि किसी का अगर हमें सपोर्ट लेना होता है, फेवर लेना होता है, तो हम कुछ ना कुछ करते हैं। तो अगर आप किसी का फेवर लेने में सफल रहते हैं तो इसी का मतलब होता है carry favour with. Okay, I hope कि आपको ये समझ में आ गया। नेक्स्ट देखो क्या, कॉल अ स्पेड अ स्पेड, हजारों बार पूछा गया है एसएससी के एग्जाम में, call a spade a spade. Call a spade a spade का मतलब होता है किसी को सीधा जवाब देना, मतलब घुमा फिरा कर बात नहीं करना किसी के साथ, to speak to somebody directly, किसी के सामने सीधे तौर पे बात करना, ज्यादा घुमा फिरा करके, ज्यादा लाग लपेट के साथ नहीं। अगर हम सीधे सीधे तौर पे किसी के बात करते हैं, मुंह तोड़ जवाब देने का काम करते हैं, ये ना सोचते हुए कि हम जो बोलेंगे उस पर उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, बस जो बात सही है भाई वो बोलेंगे, ठीक है।
तो इसी को बोलते हैं call spade spade, speak plainly, एकदम सीधे सपाट तरीके से बोलना, डायरेक्ट बोलना। जैसे हमारे जो अभी करंट फॉरेन मिनिस्टर है doctor S Jaishankar, he is known for, doctor S Jaishankar is known for calling a spade a spade. वो किसी के, किसी से डरते नहीं है, जो सही बात रहता है सीधे बोल देते हैं किसी को भी। तो अगर आप कोई भी बात, सत्य बात को अगर सीधे तौर पे बोलने का क्षमता रखते हैं तो इसका मतलब है कि आपके अंदर वो क्वालिटी है कॉलिंग अ स्पेड अ स्पेड करने का। ओके, चलिए नेक्स्ट है carry the day. Carry the day का मतलब होता है टू विन अ विक्ट्री, मतलब कोई जीत जीत लेना, ठीक है, मतलब जीत हासिल करना। कैरी द डे का मतलब होता है जीत हासिल करना, विजयी होना किसी चीज में, विक्ट्री हासिल करना। After initial setback India carried the day in the test match. भाई शुरुआती में टेस्ट मैच में झटके लगे, लेकिन फाइनली इंडिया है ना वो टेस्ट मैच को कैरिड द वे कर पाए, कैरिड द वे कर पाए मतलब उसको जीत पाए, जीत हासिल कर पाए। नेक्स्ट है cut a sorry figure. Cut a sorry figure इसका मतलब होता है to give a poor show, ठीक है, to give a poor show, एक तरह से मुंह लटकाए रखना या बिल्कुल ही, बिल्कुल ही मतलब पुअर परफॉर्मेंस करना या फिर मुंह लटकाए रखना भी इसका होता है। To cut a sorry figure. The speaker cut a sorry figure in the meeting. Speaker ने जो है ना बिल्कुल अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं किया मीटिंग में। बात समझ में आ रही? चलिए भाई नेक्स्ट क्या, क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क। अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। ऐसे बोलते हैं ना हम लोग कि जो हो गया सो हो गया, पछताने से कोई फायदा नहीं, आगे बढ़ो। तो इसके लिए क्या इडियम होता है? Cry over spilt milk. Repent मतलब रिग्रेट करना एक तरह से, जो चीज हो गया, जो बात बीत गई, उस पर आप बार बार सोच करके अपना टाइम गंवा रहे हो। Careless students often have to cry over spilt milk during the exams. अच्छा, केयरलेस स्टूडेंट्स जो होते हैं वो साल भर नहीं पढ़ते हैं, वो एग्जाम के समय में सोचते हैं कि सब कुछ पढ़ करके अच्छा कर लेंगे, बेहतर परफॉर्म कर लेंगे, लेकिन अंततः उसे पछताने के अलावा और उसके हाथ में कुछ नहीं होता है, ठीक है। They have to cry over spilt milk and nothing apart from that, okay. उसके अलावा उसको कुछ करना नहीं होता है, मतलब आप केवल पछताने का काम करेंगे अगर शुरू से मेहनत नहीं करेंगे तो। नेक्स्ट है cut one's coat according to one's cloth. भाई उतना ही पैर पसारिए जितना आपकी चादर हो, ऐसे बोलते हैं ना कि जितना आपके लिमिट हो, अगर लिमिट में ही अगर आप जीते हैं रहते हैं तो आप बिल्कुल अच्छे कर रहे हैं, बिल्कुल आप सक्सेसफुल हैं। लेकिन कुछ लोगों की आदत होती है लिमिट क्रॉस करने की, तो उसके लिए हम इडियम का यूज करते हैं, भाई उतना ही पैर पसारिए जितना आपका चादर। तो उसके लिए क्या होता है हमारा idiom, cut one's coat according to one's cloth. To live within one's means, आपके जितने लिमिट है अपने लिमिट के अंदर रहना, इसका मतलब होता है अपने लिमिट के अंदर रहना। A wise man always cuts his coat according to his cloth if he wants to be successful in his life. अगर एक, एक बुद्धिमान व्यक्ति है ना, अगर वो सफल होना चाहता है तो हमेशा वो उतना ही पैर पसारता है जितना कि उसका चादर है, मतलब वो हमेशा अपने लिमिट में रहना जानता है। बात समझ में आ गई? देखो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है कॉल नेम्स। कॉल नेम्स का मतलब नाम पुकारना। कभी कभी होता है ना, किसी का नाम पुकार के बोलना अपने आप में क्या होता है, ये ऑफेंसिव होता है, मतलब बिल्कुल एक तरह से गाली के जैसा होता है, हम कह सकते हैं। तो अगर आप कॉल नेम्स करते हैं तो इसका मतलब है किसी के लिए आप, आप शब्द का यूज कर रहे हैं, आप किसी को गाली दे रहे हैं, आप यूज कर रहे हैं, उसके लिए आप शब्द का यूज कर रहे हैं। Neeta called me names, so she was, uh, severely punished by the teacher. Neeta ने मुझे गाली दिया, ठीक है, she called my names, she called me names, और इसलिए टीचर ने क्या किया, उसे बुरी तरह से पीटा। नेक्स्ट है certain, uh, curtain lecture. Curtain lecture का मतलब क्या होता है भाई? कर्टन का मतलब तो पर्दा होता है, तो कर्टन लेक्चर का मतलब होता है reproof by wife to her husband, ठीक है। तो मतलब है कि अगर, अगर वाइफ जो है ना वो अपने हस्बैंड को डांट फटकार लगाती है तो इसका इडियम होता है कर्टन लेक्चर होता है। My brother never pays any attention to his wife curtain lecture and does what he thinks. तो सेंटेंस एग्जांपल क्या बोल रहा है कि मेरा ब्रदर जो है ना वो अपने वाइफ के डांट फटकार पे कभी ध्यान नहीं देता, वो वही करता है जो उसको मन करता है, जो उसे अच्छा लगता है, जो वो सोचता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है chip of the old, chip of the old block. Chip of the old block का मतलब क्या होता है? Resembling one's parents in habits. अच्छा, कोई अगर बच्चा, कोई व्यक्ति अगर अपने माता-पिता के हैबिट पे गया हो, मतलब उसके माता-पिता के जो आदत है वही आदत अगर उसके अंदर भी है, तो इसके लिए हम यूज करते हैं chip of the old block. My friend is quite helpful like her father, so she is a chip of the old block. मेरी जो फ्रेंड है ना वो बिल्कुल अपने पिता की तरह ही हेल्पफुल है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि वो बिल्कुल अपने पिता पे गई है। बात समझ में आ रही? नेक्स्ट है कैव इन। कैव इन का मतलब क्या होता है? कैव इन का मतलब होता है येल्ड, मतलब हार मान लेना, किसी के सामने हार मान लेना, झुक जाना, गिव अप कर देना। Although our team fought bravely, हालाँकि हमारा टीम बहुत बहादुरी से लड़ा, yet had to cave in before the superior power play of superior power play of the opposite team. अच्छा, अपोजिट टीम का जो पावर प्ले था ना, उस समय हमारी टीम जो है ना वो हार मान गई। शुरू में परफॉर्म अच्छा किया, बहुत बहादुरी से फाइट बैक किया, लेकिन पावर प्ले के टाइम पे वो हार मान गया, झुक गया। मतलब, अ, केव इन का मतलब होता है झुक जाना, हार मान लेना, गिव इन कर देना। नेक्स्ट है क्लोवन हुफ। क्लोवन हुफ, हुफ का मतलब वो गाय भैंस का जो पैर होता है ना, जो गाय भैंस का पैर होता है, नीचे वाला जो पार्ट होता है जो शूज की तरह लगता है, ठीक है, इस तरह से।
इस तरह से, तो इसको हूफ बोला जाता है, ठीक है, राइट। तो क्लोवन हूफ का मतलब क्या होता है? द इविल इंटेंशन, मतलब बुरी इरादा। अगर किसी ने अगर इरादा अपना बिल्कुल बुरा इरादा रखा हो, बुरा मकसद रखा हो, तो ऐसे बुरे मकसद को क्या बोलते हैं? ऐसे बुरे मकसद को, बुरे इरादे को हम बोलते हैं क्लोवन हूफ बोलते हैं। एग्जाम्पल है the Chinese showed the cloven hoof in 1962। अब चाइना हमेशा ऊपर से दिखाता है कि वो इंडिया का बेस्ट फ्रेंड है, इंडिया का बहुत अच्छा दोस्त है, इंडिया के साथ व्यापार कर रहा है, लेकिन चाइना का जो इंडिया के प्रति होता है ना, हमेशा बुरी नज़र रहता है, हमेशा उसका इंटेंशन बिल्कुल बुरा होता है। और ये चीज़ हम लोग 1962 में देख चुके हैं, 1962 में हम लोग ये चीज़ देख चुके हैं। बात समझ में आ रही है? ओके, नेक्स्ट है कट थ्रोट। कट थ्रोट का मतलब गला काट वाला ना, मतलब टफ। यानी आज के डेट में जो कंपटीशन है ना, बिल्कुल कट थ्रोट कंपटीशन है। पहले 5 साल 10 साल पहले जो कंपटीशन था, वो कंपटीशन आज के डेट में और भी टफ हो गया, मतलब कट थ्रोट हो गया। मतलब आज का कंपटीशन निकालना इतना आसान नहीं है, फाइट बैक करना इतना आसान नहीं है। तो आज के डेट में जो कंपटीशन है बिल्कुल कट थ्रोट वाले कंपटीशन हो गए, टफ हो गए। कट थ्रोट का मतलब होता है टफ होता है। तो, अ, आप इस कट थ्रोट कंपटीशन में जब तक आप बहुत हार्ड वर्क नहीं करते तो आप कंपीट नहीं कर पाएंगे। It is a very difficult for Indian industry to survive in the teeth of international cutthroat competition. अब भाई इंडियन इंडस्ट्री को सर्वाइव करना बहुत ही डिफिकल्ट है, टफ है। क्यों भाई? तो अभी इंटरनेशनल लेवल पे क्या चल रहा है? कंपटीशन चल रहा है हर चीजों का। नेक्स्ट है call in question. Call in question का मतलब होता है डाउट करना। कॉल इन क्वेश्चन का मतलब होता है डाउट करना, किसी चीज पे शक संदेह करना, डाउट करना है, शक संदेह करना, ठीक है। You should not call in question my honesty, मतलब तुम्हें मेरी ऑनेस्टी पे, मेरी ईमानदारी पे डाउट नहीं करना चाहिए, शक नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट है चीक बाय जॉल। बहुत बार एग्जाम में आ चुका है चीक बाय जॉल। इसका मतलब होता है क्लोज टुगेदर या फिर वेरी नियर। अगर आप किसी चीज के बहुत नजदीक हैं, बहुत क्लोज हैं, तो उसके लिए यूज करते हैं चीक बाय जॉल। एग्जाम्पल है in metropolitan city cities it is common that affluence and poverty exist cheek by jowl. अगर आप मेट्रोपॉलिटन सिटी में देखेंगे तो आपको धनी लोग, अमीर लोग और गरीब लोग मिल जाएंगे एक ही जगह पे, बहुत नज़दीक में रहते हुए। तो इसी को क्या बोलते हैं? चीक जॉल बोलते हैं, मतलब बहुत नज़दीक, करीब करीब, आसपास में, ठीक है। नेक्स्ट है come to pass. Come to pass, come to a pass का मतलब होता है difficult situation. Come to a pass का मतलब होता है डिफिकल्ट सिचुएशन। इसका मतलब होता है a difficult situation, come to pass. Example देखो क्या है, the things, the things have come to such a pass, such a pretty pass that he is financially ruined. मतलब चीजें इतना डिफिकल्ट हो गया है कि वह फाइनेंशियली बिल्कुल बर्बाद हो चुका, चीज़ें इतना डिफिकल्ट हो गया उसके लिए कि वो फाइनेंशियली बर्बाद हो चुका है। नेक्स्ट है क्लोज शेव। क्लोज शेव का मतलब होता है a narrow escape. A narrow escape भी अपने आप में एक इडियम है जिसका मतलब होता है बाल बाल बचना। एग्जाम्पल है as he was driving recklessly in a crowded street, जैसा कि वो बिल्कुल भीड़ भाड़ वाले सड़क पे क्या वो बहुत ही लापरवाही से गाड़ी चला रहे थे। He had a close shave, वो बाल बाल बचे, मतलब एक्सीडेंट होने से बाल बाल बचे। नेक्स्ट है cut and dried. Cut and dried का मतलब होता है रेडी, रेडीमेड फॉर्म। अगर कोई चीज़ अगर आपको बना बना मिल जा रहा है, तैयार फॉर्म में मिल जा रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कट एंड ड्राइड बोलते हैं। There is no cut and dried formula for success in life. भाई सफलता के लिए कोई रेडीमेड फार्मूला नहीं बना हुआ है लाइफ में, आपको मेहनत करना पड़ेगा। नेक्स्ट है clinch the issue. Clinch the issue का मतलब होता है डिसाइड द मैटर, किसी मैटर को डिसाइड करना, मतलब clinch the issue. When he agreed to leave the house for good, it is, uh, it clinched the issue in favor of his wife. तो जब उसने फाइनली डिसाइड कर लिया, मतलब उसने इस बात पे एग्री कर लिया कि वह भलाई के लिए घर, घर को छोड़कर जाएगा कहीं कमाने के लिए, और इसने क्या कर दिया, इस मैटर ने क्या किया, मतलब इस, इससे क्या हुआ कि उसका जो प्रॉब्लम था, जो मैटर था, वो सॉल्व हो गया, उसके वाइफ के लिए जो मैटर था वो सॉल्व हो गया। तो मतलब एक तरह से किसी मैटर को डिसाइड कर लेना और उसको सॉल्व करने की कोशिश करना। नेक्स्ट है carry one's point. Carry one's point का मतलब क्या होता है? कैरी वंस पॉइंट का मतलब होता है विन अप्रूवल, यानी किसी का अप्रूवल मिल जाना, किसी का अप्रूवल मिल जाना, या फिर अगर आप कोई चीज़ कर रहे हैं और वो किसी को पसंद है कि नहीं, अगर जिसको पसंद है वो आपके किए गए चीज़ों को क्या करेगा, एक्सेप्ट कर लेगा, उसको अप्रूव करेगा। तो हम जो कुछ भी पढ़ा रहे हैं, अगर आप अप्रूव करते हैं तो इसका मतलब है कि मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो किसी के अप्रूवल को जीत लेना, ठीक है, अगर किसी को कन्विंस करने में आप तैया-, सफल हो जाते हैं, वो आपके कोई भी चीज़ को मान लेते हैं, उसको अप्रूव कर लेते हैं, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं carry one's point. After heated discussion he was able to carry his point. अच्छा, बहुत ही गर्मा गर्म डिस्कशन चला, लेकिन फाइनली वो लोगों के, लोगों को मनवा पाया, उससे, उस, उससे अपना अप्रूवल जीत पाया, इसका ये मतलब हो गया, ठीक है। I had much need of this, किस चीज का नीड? ओके दीपक ठाकुर, बात समझ में आ रही है? देखो 27 नंबर में कौन सा इडियम है? चेकर्ड। देखो चेकर्ड हम ऐसे भी पढ़ते हैं, चेकर्ड का दो स्पेलिंग होता है, आप क्यू से बना लिख सकते हैं या फिर सीके से। चेकर्ड, चेकर्ड करियर, भाई चेकर्ड करियर हम किसको बोलते हैं? चेकर्ड करियर का मतलब होता है full of ups and downs, जिसकी करियर में बहुत उतार चढ़ाव हो, कभी सफलता कभी फेलियर, मतलब बार बार उतार चढ़ाव आए जिसके करियर में, वैसा करियर जिसमें बहुत अप्स एंड डाउन्स और बहुत उतार चढ़ाव, तो वैसे करियर को हम बोलते हैं चेकर्ड करियर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चेकर्ड करियर। चलिए सेंटेंस एग्जांपल से समझते हैं।
Politicians have generally chequered career all along. भाई पॉलिटिशियंस का शुरू से ही करियर कैसा होता है? चेकर्ड करियर होता है। भाई इस बार जीता, पाँच साल रहेंगे, अगले बार नहीं जीते तो बैठ जाएँगे। यानी पॉलिटिशियंस का जनरली करियर जो होता है ना, वो चेकर्ड करियर होता है, बहुत अप्स एंड डाउन से भरा होता है। नेक्स्ट है cut both ends meet. Cut both ends, cut both ends का मतलब होता है argue in favour of both sides. भाई किसी के ऐसे आर्ग्यू करना, ऐसे आर्ग्यू करना कि पता चले कि आप इधर का भी फेवर ले रहे हो, उधर का भी फेवर ले रहे हो, यानी एक तरह से ना तो आप इधर का हो ना तो आप उधर का हो। तो कुछ लोग होते हैं जो दोनों, दोनों का साइड लेते हैं, अपने आर्ग्यूमेंट में दोनों का साइड लेते हैं, दोनों पक्षों का साइड लेते हैं। तो कट बोथ एंड्स का मतलब होता है किसी दोनों पक्षों का साइड लेना, दोनों के साथ आर्ग्यूमेंट में दोनों का साथ लेना, ठीक है। ही इज एम्बिगुअस, यानी वह एम्बिगुअस है, मतलब उसका बात कुछ समझ में नहीं आता है। क्यों समझ में नहीं आता? He always cuts both ends, क्योंकि हमेशा वो आर्ग्यूमेंट करता है तो दोनों का साइड लेता है, दोनों बात का साइड लेता है, दोनों चीजों का साइड लेता है, यानी दो तरह से काम करता है। हम उसके तरफ है कि इसके तरफ है, पता ही नहीं चलता है कि वह इस चीज के सपोर्ट में बोल रहा है कि इस चीज के फेवर में बोल रहा है। वो बोलेगा तो दोनों के फेवर में बोलेगा, तो ऐसा तो नहीं होता है। तो कट बोथ एंड्स का मतलब ये होता है argue in favour of both side. Next है कॉकश्योर। कॉकश्योर का मतलब देखो क्या होता है, अगर आप किसी बात को लेकर के हंड्रेड परसेंट श्योर है, हंड्रेड परसेंट श्योर है, आपको लगता है कि कोई चीज होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो हंड्रेड परसेंट श्योर को बोलते हैं कॉकश्योर बोलते हैं। वेरी श्योर एंड सर्टेन, किसी चीज को लेकर के बहुत श्योर हो जाना या सर्टेन रहना। He was so cocksure of his success that he applied for job before the declaration of the result. वह अपने जॉब को लेकर के, अपने जॉब की सफलता को लेकर इतना कॉक श्योर था, इतना सर्टेन था, इतना श्योर था कि जॉब का जो रिजल्ट है ना, जो रिजल्ट का डिक्लेरेशन है, उसके पहले ही उसके, उस जॉब के लिए अप्लाई कर दिया वो। देखो नेक्स्ट है कॉक अ स्नूक। कॉक अ स्नूक का मतलब क्या होता है? Cock a snook to show impudent contempt, ठीक है। कॉक, कॉक अ स्नूक का मतलब होता है, ठीक है, किसी के साथ बेहुदगी से पेश आना। जैसे she so proud of her wealth that she always cocks a snook at the acts of her husband. वो भाई इतना वेल्दी है ना, अपने, अपने धन दौलत को लेकर के इतना उसको घमंड है कि वो कभी भी अपने हस्बैंड के साथ अच्छे से पेश नहीं आती है, हमेशा उसके साथ बिल्कुल आ, गलत तरीके से, बैड तरीके से या बेहूदगी से उसके साथ पेश आती है। तो किसी के साथ बेहूदगी से पेश आना, इसको हम क्या बोलते हैं? कॉक स्नूक बोलते हैं, कॉक स्नूक बोलते हैं।
नेक्स्ट है chapter and verse. Chapter and verse का क्या मतलब होता है? चैप्टर एंड वर्स का मतलब होता है इन फुल डिटेल, ठीक है, टू गिव प्रूफ, यानी किसी चीज को पूरा फुल डिटेल में बताना, प्रूफ के साथ बताना। Chapter and verse. He has such a sharp memory that he can narrate the story chapter and verse. वो किसी कहानी को एक बार सुन लेता है तो उसी कहानी को सुना सकता है। उसका जो मेमोरी है ना इतना शार्प है कि वो पूरे के पूरे कहानी को सुना सकता है, ठीक है, पूरा डिटेल में सुना सकता है, प्रूफ के साथ सुना सकता है। तो इन फुल डिटेल होता है इसका मतलब चैप्टर एंड वर्स। नेक्स्ट है cool one's heels. Cool one's heel. Next है कूल वंस हील। तो कूल वंस हील का मतलब होता है, कूल वंस हील का मतलब होता है टू बी केप्ट वेटिंग, यानी किसी को वेट करके रखना, किसी को वेट करके रखना या फिर किसी चीज के लिए वेट करते रहना। He had to cool his heels before he could meet the president of the party. भाई पार्टी के प्रेसिडेंट से मिलने के लिए उसको क्या करना पड़ा, इंतजार करना पड़ा, ठीक है, लगातार इंतजार करना पड़ा, मतलब he had to cool his heels, cool, uh, cool his heels मतलब इंतजार करना। नेक्स्ट है carrot and carrot and stick policy. Carrot and stick policy का मतलब होता है reward and punishment. Reward and punishment मतलब जहां आपको रिवार्ड भी मिले और पनिशमेंट भी मिले, तो इसको क्या बोलते हैं, carrot and stick policy. A successful businessman follows the carrot and stick policy towards his employees. अच्छा, सक्सेसफुल बिजनेसमैन जो होते हैं ना, वो अपने एम्प्लॉइज के प्रति कैसा बिहेवियर रखते हैं, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी रखते हैं। कैसा पॉलिसी रखते हैं, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी रखते हैं। मतलब कि भैया अगर आप अच्छा काम करेंगे तो आपको रिवार्ड भी मिलेगा, गलत काम करेंगे तो आपको पनिशमेंट भी मिलेगा। बहुत सारे कंपनी होते हैं जो हमेशा रिवार्ड ही देते रहते हैं, तो ऐसे जगह के एम्प्लॉय बिगड़ जाते हैं, काम मन से नहीं करते हैं। और कुछ जगह ऐसा होता है जो हमेशा अपने एम्प्लॉयज के साथ टॉर्चर करते रहते हैं, उसको, उसको पनिश करते रहते हैं, तो यहाँ भी नहीं चल पाता है। सक्सेसफुल बिजनेसमैन अच्छे करने वालों को सम्मानित करती है और बुरे करने वालों को जॉब से निकाल देती है, ठीक है। तो ऐसे अप्रोच अगर लेके चलते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी बोलते हैं। देखो नेक्स्ट क्या है, come in handy. Come in handy का मतलब होता है टू बी यूजफुल, किसी चीज़ का यूजफुल होना और बहुत आसानी से अवेलेबल हो जाना। अगर कोई चीज़ बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाता है, अवेलेबल हो जाता है और बहुत ही यूजफुल हो जाता है तो उसको बोलते हैं कम इन हैंडी बोलते हैं। टेक सम वुलन क्लोथ्स, आप भाई कुछ वुलन क्लोथ्स खरीद लीजिए। They may come in handy in Shimla, क्योंकि शिमला आप जा रहे हो ना तो शिमला में ये काम आ जाएगा। अगर कोई चीज़ आपके लिए किसी सिचुएशन में यूजफुल हो जाता है, काम में आ जाता है, तो उसके लिए बोलते हैं कम इन हैंडी बोलते हैं, ठीक है। तो भाई कुछ वुलन क्लोथ्स ले लीजिए क्योंकि ये चीज़ आपको शिमला में काम आ सकता है, इसका ये मतलब है ये चीज़ आपको शिमला में काम आ सकता है।
तो इस लिस्ट में हमने सी से सी से स्टार्ट होने वाले idioms and phrases को कवर किया एंड टोटल इसमें 34 idioms थे। अगले क्लास में हम लोग देखेंगे, अगले वीडियो में हम लोग वैसे idioms को कवर करेंगे जो कि डी से स्टार्ट हो रहे हैं। तो बिल्कुल मैं कंप्लीट idioms and phrases करा दूंगा अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, जैसा कि मैंने इडियम जिसका जैसा कि मैंने सिनोनिम्स, एंटोनिम्स और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कराया और फ्रेजल वर्ब कराया, आपका idioms and phrases भी कंप्लीट हो जाएगा। बाकी आप लोगों का बहुत सपोर्ट और बहुत प्यार मिल रहा है, अ, इस वीडियो को। आशा करता हूं कि आगे भी आप लोग इसी तरह से प्यार और सपोर्ट देते रहेंगे और हमें, हमें इनकरेज करते रहेंगे आपके लिए लगातार वीडियोस बनाने के लिए, लाइव आने के लिए। तो आप मिल करके, हम सब मिल करके इस चैनल को एक बड़ा परिवार बनाएंगे। तो आप लोग भी बिल्कुल, अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करते हैं, मतलब आपको अच्छा लगता है मेरे द्वारा पढ़ाई गई चीज़ें, अगर आपको का-, अगर आपको आपके लिए यूजफुल होती है, आपको काम आती है, तो बिल्कुल आप निस्वार्थ भाव से इस चैनल को सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा लोग जुड़ेंगे उतना ही ज़्यादा हमें भी एनर्जी मिलेंगे, हम भी बहुत पैशनेट होकर के आप लोगों को पढ़ा पाएंगे, आपके लिए क्वालिटी कंटेंट ला पाएंगे। चलिए, तो जैसा भी आपको वीडियो लगा आप कमेंट में ज़रूर लिखना अपना फीडबैक। अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी भी तरह के पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या फिर आप जिस चैनल से मेरा, जिस नाम से मेरा यूट्यूब चैनल है उसी नाम को आप सर्च कर लीजिए, अ, टेलीग्राम में, आपको मेरा चैनल वहाँ पर मिल जाएगा। तो चलिए बस इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.